अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे Antibodies के मुतल्लिक। Antibodies major histocompatibility complex और टी सेल एंटीजन रिसेप्टर्स हैं। These belongs to a class of molecules जो कि अडॉप्टिव इम्यून सिस्टम को जो है ना हेल्प करते हैं फॉर बाइंडिंग एंटीजेंस। Antibodies जो हैं basically these are synthesized by B cells और uh, जो है बी सेल्स तब प्रोड्यूस करते हैं when they differentiate into a plasma cells. दो टाइप की Antibodies हैं। फर्स्ट इज सिक्रीटेड Antibodies जो आपको यहाँ नजर आ रही हैं, और एक है जो मेम्ब्रेन बाउंड Antibodies हैं। सिक्रीटेड Antibodies जो है इनका काम ये होता है कि एक तो न्यूट्रलाइज करते हैं टॉक्सिन्स को, दूसरा ये है कि पैथोजेंस की एंट्री को, उसके स्प्रेड को रोकते हैं और एलिमिनेट करते हैं। इसी तरह जो बी सेल्स पे जो मेम्ब्रेन बाउंड एंटीजेंस हैं, ठीक है, वो एंटीजन रिसेप्टर्स के तौर पर काम करते हैं for the activation of B cells into plasma cells. एक हेल्दी जो है 70 के जी जो एडल्ट ह्यूमन है, ही प्रोड्यूस और she produces 2 to 3 grams of antibodies every day. और इसमें जो मेजर जो चंक है वो आई जी ए Antibodies का, which constitutes almost about 2/3। अच्छा, इम्यूनोग्लोबुलिन्स के जब हम फंक्शंस देखते हैं कि भाई क्यों ज़रूरी है हमारे लिए, तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन ये है कि एक तो ये एग्लूटिनेशन करते हैं। अच्छा, अब एग्लूटिनेशन जो है ये ऐसा प्रोसेस जिसमें इम्यूनोग्लोबुलिन्स जो हैं, जो एंटीजन फ्री फॉर्म में जो बॉडी में ट्रैवल करती हैं उसको बाइंड करती हैं और फिर उनको फेगोसाइटोसिस के लिए प्रेजेंट करती हैं ताकि एंटीजन की जो क्वांटिटी फ्री फ्लोटिंग है उसको कम किया जाए। दूसरा ऑप्सनाइजेशन है। ऑप्सनाइजेशन में ये होता है कि इम्यूनोग्लोबुलिन्स जो हैं वो बैक्टीरियल एंटीजेंस के साथ बाइंड करती हैं और उसको फेगोसाइटोसिस बाय न्यूट्रोफिल्स और मैक्रोफेजेस प्रेजेंट करती हैं। न्यूट्रलाइजेशन का मतलब ये है कि Antibodies जो है एंटीजेंस को वायरसेस और बैक्टीरिया के साथ डायरेक्ट बाइंड करती हैं और उनको इनएक्टिवेट करती हैं, उनके टॉक्सिन्स को। साइटोटॉक्सिसिटी क्रिएट करती हैं, जहां इम्यूनोग्लोबुलिन फॉर एग्जांपल आईजीई की बात करते हैं जो कि पैरासिटिक एंटीजेंस के साथ बाइंड करती हैं और जो है ना इओसिनोफिल्स को हेल्प करती हैं कि वो रिलीज करें कोई इओसिनोफिलिक रिलेटेड मॉलिक्यूल जिसमें हिस्टामिन है, परऑक्सीडेजेस हैं, दो डायरेक्टली वो उनको किल कर देते हैं। इसके अलावा कॉम्प्लीमेंट एक्टिवेशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है, जिसमें इम्यूनोग्लोबुलिन जो है वो बाइंड करती हैं प्रोएंजाइम सी वन के साथ और कॉम्प्लीमेंट सिस्टम उसको एक्टिवेट करती हैं। कॉम्प्लीमेंट सिस्टम क्लासिकल है, ऑल्टरनेट है, लेक्टिन पाथवे है, वो भी हम जो है वो आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे उस पाथवेज को।
Antibodies जो है बेसिकली म्यूकोप्रोटीन्स हैं जो कि गैमा ग्लोबुलिन फ्रैक्शन में सीरम के पाई जाती हैं। अब इनको ऑब्वियसली जब आप एनिमल्स में इंजेक्ट करेंगे बीइंग फॉरेन इनके खिलाफ जो है ना एंटीजेनिक स्टिमुलाई जो है ना वो प्रोड्यूस होता है एनिमल्स के अंदर। अच्छा, इसमें ये देखना है कि what is serum actually. अब सीरम जो है <clears throat> जब हम ब्लड लेते हैं और उसको जो है अगर आप रूम टेम्परेचर पे रखें और वो क्लॉट कर जाता है तो क्लॉटेड ब्लड में जो है क्लॉटिंग फैक्टर्स यूटिलाइज हो जाते हैं, लेकिन antibody still remain in the plasma, जो ऊपर जो प्लाज्मा एक्यूमुलेट करता है, तो that whole is called serum. अच्छा, सीरम में ऑब्वियसली कोएगुलेशन फैक्टर्स नहीं होते क्योंकि वो कोएगुलेशन में यूज हो चुके होते हैं, लेकिन सारी प्रोटीन्स जो प्लाज्मा में फ्रीली सर्कुलेट करती हैं वो आपको उसमें सीरम में मिल जाती है। नॉर्मली क्लिनिकल लैब्स में जब हम यूज़ करते हैं तो सीरम को फॉर जो है प्रोटीन एस्टिमेशन के लिए यूज़ किया जाता है, इम्यूनोग्लोबुलिन्स के लिए यूज़ किया जाता है, बट हम सीरम को जो है कोएगुलेशन के लिए नहीं यूज़ कर सकते, लिहाजा एंटीकोएगुलेंट ऐड किया जाता है अगर हमने कोएगुलेशन फैक्टर्स की क्वांटिटी को देखना हो। ऑब्वियसली सीरम सैंपल जो हैं जिसमें आप एंटीबॉडी मॉलिक्यूल्स को डिटेक्ट कर सकते हैं या उसको जो है जो स्पेसिफिक एंटीजन के साथ अटैच करती है, that is called anti serum. अब antibodies और their reactions have been studied by a process which is called serology. इनका इंटरेक्शन जो है वो हम सीरोलॉजी के लिए देखते हैं। पांच डिफरेंट टाइप्स की antibodies अवेलेबल हैं ह्यूमन के अंदर, जो I G G, I G A, I G M और आई जी ई और आई जी डी। अच्छा, अब स्ट्रक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट है इनका और बड़ा इंटरेस्टिंग स्ट्रक्चर है इम्यूनोग्लोबुलिन्स का, ठीक है। अच्छा, बेसिक स्ट्रक्चर इनका एक ही है, लेकिन इनके जो है ना कोई वेरिएबिलिटी है जो आ, आपको पाई जाती है। कुछ रीजन्स हैं जो कि वेरिएबल रीजन्स हैं, वो भी हम देखते हैं कौन कौन से हैं। बेसिक जो स्ट्रक्चर है वो है दो हैवी और दो लाइट चेन पॉलीपेप्टाइड्स है, जिनको ये आप रेड जो है डाइसल्फाइड बॉन्ड्स देख रहे हैं इनके साथ ये अटैच होते हैं। अच्छा, शॉर्ट अमाइनो एसिड इनका एक स्पेसिफिक सीक्वेंस है जो which is specific to each H chain, ठीक है, और ये डिफरेंशिएट करवाता है, इनको हेल्प करता है ये शॉर्ट सेगमेंट्स जो हैं कि डिफरेंट आइसोटाइप्स में कन्वर्ट हो, ठीक है। और इनको जो है गैमा, अल्फा, म्यू, एप्सिलॉन और डेल्टा जो है ना लेटर्स में डिवाइड किया जाता है। और ये बेसिकली वेरिएबल जो रीजन्स हैं, ठीक है, ये रीजन्स जो हैं ये डिफरेंट टाइप्स देते हैं और डिफरेंट आइसोटाइप्स प्रोड्यूस करते हैं। पांचों क्लास की जो अमाइनो एसिड्स हैं, सीक्वेंसेस हैं जो एल चेन में, वो तकरीबन ऑलमोस्ट कॉमन है। जो एल चेन के सीक्वेंसेस हैं वो ऑलमोस्ट कॉमन होते हैं और इनको जो है इस पे जो है ना हम इम्यूनोग्लोबुलिन्स को ना क्लासीफाई कर सकते हैं। दो इसके अलावा दो डिफरेंट आइसोटाइप्स होते हैं जिनको कैपा और लैम्डा कहते हैं, जो कि तकरीबन तमाम क्लासेस में जो है ना वो मौजूद होते हैं।
अच्छा, अब ये इम्यूनोग्लोबुलिन्स को जब आप गौर से देखते हैं तो इसमें आपको जो है वेरिएबल रीजन्स नजर आएंगे जिन which is denoted by V, और एक जो है ना कांस्टेंट रीजन्स नजर आएंगे which is denoted by C. अब ये जो आप येलो में देख रहे हैं this is your light chains और ये जो है ये हैवी चेन्स हैं, ठीक है। अब दोनों हैवी चेन्स और light chain by single disulphide bond, और जो दोनों हैवी चेन्स के दो सेगमेंट्स हैं उनको डबल या ट्रिपल जो है डाइसल्फाइड बॉन्ड्स जो है ना वो अटैच करते हैं। अब इसमें ये होता है कि अगर आप दोनों इसको अगर ये जो डोमेन्स हैं इनको आप अलहदा करके देखते हैं तो लाइट चेन्स के डोमेन्स ऑब्वियसली शॉर्टर होते हैं, ये दो डोमेन्स हैं, ठीक है। इसी तरह जो हैवी चेन्स हैं that can be of three different domains या फोर डोमेन्स। इसमें जो म्यू और एप्सिलॉन है जो जिन Antibodies में ये चेन्स होती हैं वो these are the longest ones, और जो एप्सिलॉन गैमा और अल्फा वाली हैं these are the shorter ones. अच्छा, यहाँ हम डोमेन्स की ही बात कर रहे थे। डोमेन्स में ही होता है ऑब्वियसली जो लाइट चेन में और हैवी चेन में जो वेरिएबल रीजन्स हैं they can change. अच्छा, वेरिएबल रीजन्स में भी एक सेगमेंट्स होते हैं तीन अमाइनो एसिड्स के जो कि हाइपर वेरिएबल होते हैं, और ये जो है ये मार्कली डिफरेंट होते हैं डिफरेंट Antibodies में, क्योंकि हर Antibodies की अपनी स्पेसिफिसिटी है। जो हाइपर वेरिएबल रीजन्स जो हैवी और लाइट चेन्स में पाए जाते हैं वो दोनों मिलके आपस में जो है ना वो जो कॉम्बिनेशन बनाते हैं that is called ideotype, ठीक है। ये डिटरमाइन करती है कि what ideotype of that antibody is present in a human being. इसके अलावा जो हिंज रीजन होते हैं जो कि कांस्टेंट रीजन्स को आपस में अटैच करते हैं वो फ्लेक्सिबिलिटी देते हैं एक्चुअली एंटीबॉडी मॉलिक्यूल्स को कि वो एंटीजन के साथ फ्लेक्सिबली बाइंड कर सकें। मोस्ट फ्रीक्वेंसीज जो डिफरेंसेस हैं और वेरिएबिलिटी है जो डिफरेंट Antibodies के दरमियान होते हैं वो तीन स्ट्रेचेस जो हाइपर वेरिएबल रीजन्स हैं जो मैंने अभी आपसे बात की है, तीन डिफरेंट स्ट्रेचेस, तीन डिफरेंट सेगमेंट्स हैं जो कि वेरिएबल रीजन्स पाए जाते हैं, these are called hyper variable regions. अब ये जो है हाइपर वेरिएबल रीजन्स को इनको आप कॉम्प्लीमेंट्री डिटरमाइनिंग रीजन्स भी कह सकते हैं, और ये जो है ये हैवी और लाइट चेन दोनों पे मौजूद होते हैं, ठीक है। एंटीबॉडी मॉलिक्यूल्स को आप जब डिवाइड करते हैं तो उनकी डिफरेंट क्लासेस हैं और फिर सब क्लासेस हैं। The classes में अगर आप बड़ी बात करते हैं जिनको आइसोटॉप्स भी कहा जाता है वो आई जी ए, डी, ई, जी और एम है। ह्यूमंस के अंदर ये है कैरेक्टरिस्टिक आई जी ए और आई जी जी है, इनको डिफरेंट सब आइसोटाइप्स में डिवाइड कर दिया जाता है, जिसमें आई जी ए वन, आई जी ए टू है, आई जी जी वन, टू, थ्री और फोर जो हैं ये सब आइसोटाइप्स हैं आई जी जी एंटीबॉडी के। अच्छा, डिफरेंट आइसोटाइप्स और जो है ना और सब टाइप्स हैं जो एंटीबॉडीज की, वो डिफरेंट इफेक्टर फंक्शंस जो है ना करती हैं। उनका काम ये होता है कि उन्होंने जो एफ सी सेगमेंट होता है, एक उनका फैब सेगमेंट है एंटीबॉडी का और एक एफ सी सेगमेंट है। जो एफ सी सेगमेंट है वो बाइंड करता है phagocyte, natural killer cell, mast cells के साथ और प्लाज्मा प्रोटीन्स के साथ और या इवन के कंप्लीमेंट प्रोटीन्स के साथ, और उनको एक्टिवेट करता है, ठीक है। और जो एंटीबॉडी फैब सेगमेंट है वो एंटीजन के साथ अटैच करता है और फिर डाउनस्ट्रीम इफेक्टर मैकेनिज्म जो है वो। अच्छा, एक ही बड़ी मज़ेदार चीज़ है जब हम फीचर्स को देखते हैं एंटीजेंस के, उसमें ये है कि एंटीजेंस डिफरेंट टाइप्स की हैं, वो प्रोटीन्स भी हैं, पॉलीसेक्राइड्स भी हैं, न्यूक्लिक एसिड्स भी हैं, वो बहुत बड़ी होती हैं। तो एक एंटीजन के लिए एक एक एंटीबॉडी के लिए एक एंटीजन के साथ बाइंड करना बाज़ दफ़ा जो है वो ज़रा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। इसलिए जो एंटीबॉडी होती है वो सिंपल एक किसी segment of that protein, polysaccharide और न्यूक्लिक एसिड के साथ अटैच होती है, जिसको कहते हैं एपिटॉप। एपिटॉप मीन्स कि ये वो सेगमेंट है एंटीजन के ऊपर जो कि एंटीबॉडी के साथ अटैच होना है। ऑब्वियसली बड़ा मॉलिक्यूल होता है एंटीजन, तो अब एक एंटीजन के ऊपर डिफरेंट डिटर्मिनेंट्स या एपिटॉप्स होते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि एक ही तरह की जो है एंटीबॉडी ही सारे डिटर्मिनेंट्स पे जाए। मसलन कि अगर एक पे पांच या छह डिटर्मिनेंट्स लगे हुए हैं तो ये भी ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ आईजीजी ही ने सारों को जो है ना बाइंड करना है। डिफरेंट antibodies जो depending upon the specificity और depending upon the toxicity of that molecule, different जो है antibodies जो है वो एक उसके ऊपर अटैच होती हैं, ठीक है। अब इनका जो है ऑब्वियसली इनकी जो बाइंडिंग है antibodies की वो डिफरेंट इनको शेप और कॉन्फ़िगरेशंस देती हैं जब वो एक बड़े मॉलिक्यूल्स, मैक्रो मॉलिक्यूल्स के साथ अटैच होते हैं। ये देखें इसमें जो है अगर आपके वाइडली स्पेस सेल डिटर्मिनेंट्स हैं तो जो फ्लेक्सिबिलिटी है खासतौर पर जो पीछे बात की थी जो हिंज रीजन्स के दरमियान है, जो कांस्टेंट और वेरिएबल रीजन्स के दरमियान है, जो हैवी और लाइट चेन्स के दरमियान है, वो हेल्प करती है कि अगर डिटर्मिनेंट्स फार अवे हों तो भी बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी से antibodies अटैच हो जाती हैं। अगर यही डिटर्मिनेंट्स करीब आ जाएं तो भी antibodies को इनके साथ बाइंड करने में कोई मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ता। अच्छा, अब हम जब बात कर रहे हैं antibody binding to an antigen, अच्छा अब सरफेस पे किसी मॉलिक्यूल के डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंटीजन या पॉलीसेक्राइड्स या प्रोटीन्स जो है वो एलिसिट हो रही होती हैं, तो एंटीजन जो है एंटीबॉडी के साथ बाइंड करती है। अगर सिंगल antibodies के साथ बाइंड कर रही है तो that is affinity. अगर मल्टीपल antibodies मल्टीपल जो है एंटीजेंस के साथ डिटर्मिनेंट्स के साथ अटैच कर रही हैं, डिफरेंट एपिटॉप्स के साथ अटैच कर रही हैं, तो उतने ही उनकी ना स्पेसिफिसिटी और उनकी किलिंग जो है ना वो वो इम्प्रूव होती चली जाती है। तो एफिनिटी है, अगर सिंगल एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन हो रहा है तो that is basically affinity. लेकिन एविडिटी का मतलब ये होता है कि एक जो एंटीजन मॉलिक्यूल्स है, जिस तरह अगर इधर आप देख रहे हैं IgM IgM has different types और डिफरेंट जो है आपके वेरिएबल रीजन्स हैं और different light chains I chains है। ये जब अटैच होता है तो ये डिफरेंट एंटीजन डिटर्मिनेंट्स को एपिटॉप्स को एंगेज करता है। तो ऐसी एंटीबॉडी जो कि डिफरेंट जो है और मोर देन टू और मोर देन थ्री और मोर देन फोर जो है एंटीजन डिटर्मिनेंट्स को अटैच करती है तो that is called basically कि ये एविडिटी इसकी बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो एफिनिटी जो है वो सिंगल डिटर्मिनेंट्स के लिए हम यूज करते हैं कि एक एपिटॉप सिर्फ एक एंटीबॉडी से अटैच हो रही है तो that is affinity. लेकिन जब वो पॉलीवेलेंट नेचर रखती है कि एक एंटीबॉडी डिफरेंट जो है एपिटॉप्स को साथ बाइंड कर रही हो तो that is called basically avidity which is a much more higher than an affinity और ज्यादा इफेक्टिव सेल किलिंग की साइड पे जाती है। ये अब आईजीजी सुपर फैमिली है, ठीक है, उसके मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर्स हैं जिसमें आईजीजी है, टीसीआर है, T cell receptors, class one major histocompatibility complex है, क्लस्टर डिफरेंशिएशन फोर है, ट्वेंटी एट है और आई कैम है। ICAM is also basically an adhesion.